अर्सिद्धी एक दिशा सुन्य थी सर्जन तरप मां आप सवनू अर्दिक स्वागत छे आजे आपणे वन चेतना प्रकाशन ना प्रक्रण बे वनोनी भुमिका आने महत्व विशे आपणे चर्चा करीशू आना पहला पाण आपणे प्रक्रण एक नो एक विडियो मुखे लोज चे जे तमें क्ले लिष्ट मां जयी जोई शको चो वनोनी भुमिका आने महत्व अलग-अलग ग्रंतों मा व्रुक्षो ना महत्व विशे अलग-अलग लखेला चे जेना विशे आपणे चोई ये तो सवप्रतम स्रीमद भागवद गीता जे मां लखेलू चे के व्रुक्ष एक कदी कोई याचक ने निराश न थी करया प्राणी मात्र ने जीवन प्रदान करनार आ व्रुक्ष नो जन्म उत्तम दान्वीर कहण जेओ धन्ये चे के तेनी पासे ती कोई याचक खाली हाते जतो नती अने तेथी तो देवो पन व्रुक्षो ने पुजा करे चे अहीं तमे जोई शको व्रुक्ष ने एक दान्वीर उत्तम दान्वीर कहण साथे सर्खावामा आवेलू छे एक फड के फूल वालू व्रुक्ष उचेर वाती परियावरण येवू आनन्दमय अने सवरब में थाये जे रिते सू पुत्र कोई कुटुमने आनन्दमय बनावे चे लेके कवटूमबीक भावना साथे संकळवामा आवेलू छे वराह पूराण मां दर्शावी चे के व्रुक्षो बढ़तन आपे चे प्रवासीने चाया आपे चे स्तळ आपे चे पक्षियों नो मालो बनी फल फूलो पान चाल मूल रस अने अवसद्यों आपे चे आमाई अलग-अलग ग्रंतों मा रुक्षो नू महत्व दर्शावामा आवी चे आना आगर जो अपने चर्चा करिये तो अथर्व वेद मां कह्यू छे के अमे वन देवता रुक्ष चोड अने अवसद्यों ना सरने जहिए चे आ बदा आमने पाप्ती चोड़ाव से अहीं तमे ग्रंतनू नाम ने वाक्य यादराग्यो परिक्षामा कदाच प्रश्न थाई शके वाक्य पूछे अने कया ग्रंतमा दि लेवामा आवी चे तो कदाचा तमारा काम मा आवसे विक्रम चरितना एक स्लोक मा जणावी चे के व्रुक्ष सज्जनों जिवा परोपकारी चे पोते तापमा रही विजाने छायो आपे चे फड़ा आपे चे चरक सहीतामा वनोना विनाशने मनुष्याने समकर राष्ट्र माटे अकल्यान कारक दर्शावावामा आव्याचे व्रुक्षोनु जीवन रूशितुल्य जीवने चे व्रुक्षना चार गुण चे व्रुक्षनो पहलो गुण चे स्तीरता बीजो गुण ते परोपकारीता त्रीजो गुण चे चे अयाचकता औने चोथो चे निरा भीमानी पणू अहीं तमी याद राग्जू आपने अत्यार सुधी मा एक तो स्रीमत भागवत गीता नी चर्चा करी स्रिमत भागवत गीता मा एवु कहवा मा आवी चे के व्रुक्ष एक कोईपण याचक ने निराश करतो नथी यने तेनी सर्खामनी उत्तम दानवीर करण साते करवा मा आवी चे त्यार बाद द्वितिय मा वराह पूराण मा दर्शावी चे के व्रुक्ष बढ़तना पे चे प्रवासीने चाया स्तला पे चे पक्षियोंने मालो बनी फल, फूल, मूल, छाल, रसने अउसदियों पे चे अथर्ववेद मा कईवी चे के अमे वन देवता व्रुक्ष चोड़ने अउसदियोंना सरणे जईये चे आ बदा आमने पाप्थी चोड़ाव से विक्रम चरित मा एक स्लोक मा जणावी चे के व्रुक्ष सज्जनों जिवा परोपकारी चे पोते तापमान रहीने विजाने छायों आपे चे फळ आपे चे चरक सहीतामा वनोना विनाष ने मनुष्याने समगर राश्वर माते अकल्यान कारक दर्शावामा आव्या छे आसी वाई व्रुक्षोनों जिवन चे चे ए रुषी साथे एलेगे रुषी तुल्ले जिवन चे व्रुक्षना चार गुण चे व्रुक्षनों पहलो गुण चे स्तीरता द्वीतिये परोपकारी ता त्रीजो अवया चकता चोथो निराभीमानी पणुँँँँँँँँ व्रुक्ष ए आपना जिवनमा अगत्यनू भाग बजवे चे परियावरण जानावनी अने सरक्षन जडवायू परिवर्तन जड़ना स्त्रोतो वर्सादी पाणी ने वहितू अटकाववा वर्सादी पाणी ने जमीनमा संचीत करवा व्रुक्षो अने वनो मुख्य भुमी का बजवे चे अहीं महत्वा मा अब दर्शावी चे के जे परियावरण जानावनी सरक्षन जड़वायू परिवर्तन जड़ना स्त्रोत वर्सादी पाणी ने वहितू अटकाववू वर्सादी पाणी ने जमीनमा संचे करवू ए बदा कामों मा व्रुक्षो अने मनो मुख्य भवमी का बजवे चे आ सीवाई जो अपड़े जुए तो लाकडू ए बड़तन ने रसोई माटे नो मुख्य स्त्रोत चे जो व्रुक्षो नो सोटका इस्सो गणमामा आवे तो दस्ती विश्टकाज मार्केट प्रोडक्ट तरीके रुपान तरीत करवामा आवे चे ज्यारे एंसीती ने उटका जत्तो उर्जा उत्पादन मा वप्राय चे प्रुत्वीपर ना मानव सहित ना प्राणियोंनु मुख्य जीवन आदार एवो प्राण वायू ओक्सिजन व्रुक्षो द्वारा प्रका संसलेशन नी क्रिया द्वारा प्राप्त थतो होई जीव अस्तित्व माटे अनिवारिये चे आपने सव जानिये चे कि जेटली पन जीव स्रुष्टी चे ये बदीज ओक्सिजन ने प्राण वायू तरीके वापरे चे अने तेना वगर जीवन चक्के नती अने आ प्राण वायू ओक्सिजन ये व्रुक्षो नी प्रका संसलेशन नी क्रिया द्वारा उत्पन न धाय ग्लोबल वर्मिंग जेवी वैस्विक समस्याने काबू राखवा मां मदद रुब बने चे ते कारणे वर्साद नी अनियमित ता दुषकाल पूर वावा जोला तता आती वरुष्टी जेवी कुद्रती आपतियो सामे रक्षन आपे छे ग्लोबल वर्मिंग जेवी पूर वावा जोला अती वरुष्टी ए धरेक मां आपणने रक्षन आपे छे आप बाद आपड़े वनोनी वैज्ञानिक माहिती लेए तो वैज्ञानिक माहिती मुझब कलकत्ता यूनिवर्सिटी कलकत्ता विश्व विद्याले मां प्रोफेसर टी एम दासे वैज्ञानि नो लाब आपणने आपे छे याद राग्यो कलकत्ता विश्व विद्याले मां प्रोफेसर टी एम दास अने अमनू तारण जे ओग्णिसो एसी मां करवा मां आवेलू ते मुझब पचास वर्षनू एक व्रुक्ष आपणने 15.50 लाख उपर नो फायदो एटले के लाब कर आपे छे जे माती प्रतम ओक्सिजन के जे आपणो प्राण वायू गणाए ते 2.50 लाख रुपिया नो जमिन नी फर्द रुपता 2.50 लाख जड संची ताने बेज 3.00 लाख प्रक्षियों और प्राणियों ना रैठान जो आपणे गणिये तो 2.50 लाख प्रदूशन निय ये ओगणी सोने एंसी मा करवामा आवेलू क्या करवामा आवेलू तो कलकत्ता विश्वविद्याले मा प्रोफेसर नू नाम टी एम 10 अने तारण ए हतु के 50 वर्ष नू एक रुप्ष 15.50 लाख रुपिया नो लाब आपे छे जिमाती ओक्सिजन जमिन नी फर्द रुपत ये 2.50 लाग 2.50 लाग जर संचीत ने भेज 3 लाग पक्षियो औने प्राणियो ना रेठाण ना 2.50 लाग अने प्रदुषन नियंद्र ना 5 लाग एम करिने कूल 15.50 लाग नो लाब आपण ने आपे छे आपची जो आगड आपणे चर्चा करिये तो वर्वुप्ष ना उ आपणे जानिये चे का आपणने वनस्पती द्वरा मेडविये चे आपणे एक वीडियो मा एपण सिख्या आता के खाद्यपदार्त ना जे स्त्रोतों छे एमा बे बाग वनस्पती जन्ने स्त्रोतों औने प्राणी जन्ने स्त्रोतों तो वनस्पती जन्ने स्त्रोतों मा आ आपने आ चर्चा करेली छे ते माटे आप विग्यान ने टेक्नोलोजी नुझे प्लेलिस्ट छे तेमा आए वीडियो अप्लोड करेलो छे समग्र प्राणी स्रुष्टी अप प्रत्यक्षिय परोक्षरी ते वनस्पती स्रुष्टी द्वारा खोराक मैडवे छे दरेक जिटली पन प्राणी स्रुष्टी छे ए प्रत्यक्षिय अप्रोक्षरी ते वनस्पती साथे संक्ड़ाए ली छे जिम के आपने विचारिये के जे त्रूना आरी प्राणीयों छे ए तो वनस्पती खाय जे छे मासा आरी प्राणियों मास काये चे परंदु मिश्रा आरी प्राणियों अत्वा मासा आरी प्राणियों नी गणत्री मारी ये तो ये जे चे ते त्रूना आरी प्राणियों ने खासे ये त्रूना आरी प्राणियों वनस्पती खासे आम दरेक प्रत्यक्ष के अप्रत्यक्ष रिते वनस्पती साथे खोराक माटे संगडायेलाचे जिवन जरुडियतनी जीजो माँ गणिये तो पाणी जे खुब जगत्यनुचे ते माटे व्रुक्षो वर्सादनो नियमनने पाणी ना संचे माटे मदद रुप धायेचे आसीवाय आपणी जो मकान बांधकाम करिये तो तेमा उपरातु लाकडू पनीचर माटे नू लाकडू खोराक पकवा माटे नू बर्तन ए पण आपणने व्रुक्षो माथी जुमडे चे मानव सहित प्राणी स्वास मा प्राण वायू सोशे चे अने अंगार वायू के जे बाहर काडे चे ते सुरिय प्रकास नी आजरी मा पणनी मदद थी पोताना सरीर मा बेढ़वी खोराक बनावे चे एले के सिदू आपणा सरीर साथे वनस्पती संक्ड़ाएली चे एक तो आपणे स्वास मा ओक्सिजन जुए ये ओक्सिजन बनावा माटे आ अंगार वायू सुरिय प्रकास नी आजरी मा पणनी प्रकास नसलेशन नी क्रिया थचे त्यार बाद ओक्सिजन उत्मन न थचे आने अंगार वायू नो खोराक बंचे जे आपणे खोराक तरीके वनस्पती नो उप्यो करीशू अने प्राण वायू अने अंगार वायू नो प्रमान पन वनस्पती पोते वातारण मा जाडवी राखे चे आम व्रुक्षना जो आपणे उप्योगों गणिये तो ते अग अगर जमीन विशे वनस्पतिनी चर्चा करिए तो व्रुक्ष ने जमीन साथे नो सब्बंद पन बहुच सुन्दर चे एक तो फर्दृब जमीननु दोवान अटकावे चे व्रुक्ष ना जे मूलो चे ते जमीनने पकड़ी राखी चे एना कारणे जमीननु दोवान अटकावे चे आ सीवाई जे पवनेनी गती चे पवनेनी गती व्रुक्ष ने फायदो करे चे एसीवाई जे वर्साद के जे जमीन मा जवुच जुए जेनु पाणी भूगर्ब मा संग्रत आओ जुए ते पन व्रुक्ष ना मूल ना कारणे थई शके चे वर्साद ना पाणी नो भूगर्ब संग्र अने सामे जुए तो धर्ती ना उंडाण मा जे पाणी जतु रहुचे तेने पाचु खिंचवा माटे पन आज व्रुक्ष ना मूल काम मा आवसे धर्ती माना उंडा पाणी ने उपर खेंची लावे चे मूर जमिन मा उंडा जे ने मोटा खड़कोने पत्थरो तोडे चे आ निरजीव रजकरणों मा व्रुक्ष ना पान फूल फड़ ने मूल उमेरे ने तेने जीवन्त फड़ द्रूप बनावे चे आजू बजू मा पड़ेली माटी एकली माटी केसा काम नी नती तेमा जो मनस्पती ना फड़ फूल पान लाकडु ये बदू मीस रत हसे तो तेनू खातर अने एम अलग-अलग जीवन्त स्वरूप मा आपणने काम मा आवसे ये सिवाई व्रुक्ष नो जो अन्य उप्योग गणिये तो हवामा फेलायेली गंदकी अने अवाजने सोशी ने परियावरणना सुद्धी करणमा मदद करे छे ये व्रुक्ष कापी ने मानव बने छे पापी अने तेने व्रुक्ष नी महानता नथी मापी व्रुक्ष कापी ने आपणे पापी बनिये छे आपणे व्रुक्ष नी महानता मापी शकता नथी आ सीवाय आगड चर्चा करिये तो 1 सास्त्रने वुक्ष आरादना अनी जोडवामा आवेलू चे जोड़वामा आवेलू चे जोड़वामा आवे जे मा अलग अलग नक्षत्रो ने 1 साथे जोडवामा आवे चे अलग अलग जे नक्षत्रों घरा, तेने वन साथे जोडवा मां आवेँचे विजाइनगर तालूको, कि जे साबरकाटा जिल्ला मां आवेँचे तेना पाल गा में एक रुखडानू रुखश, रुखडानू रुखश, एडेंसिया डिजीटाटा आवेँचे आ व्रुक्ष नू जे थड़ो है चे ते बहुँज मोटू है चे अने येना डाला येनी सरकामणी मा बहुँज नाना है चे अई विजहिनगर तालुक आनी बात करिये तो पोलो फोरेस्ट ते आवेलू चे अहीं जे पाचण ना तमे जे व्रुक्षों नू चित्र जोई रह जे पाचण बेग्राउन मा चे ते पन पोलो फोरेस्ट नू जे चे विजहिनकर तालुको जिल्लो साबरकांटा ना पाल गामे एक रुखडानू व्रुक्ष एडेंस या डीजी टाटा आवेलू चे जे 10-20 मिटर उन्चु पांखर व्रुक्ष चे पांखर नी रूतुमा गोरकनात के जे आपने जुणागड मा गिर्नार परवत आवेलोचे ए गिर्नार परवत नी चोटी पर जे मंदिर गोरकनात ए पोता ना सिष्या ने आवरुक्ष नीके बेसी बोध करेलोचे। आ इतियासिक जाड वीचे कहवाई छे के गुरक नात ए पोताना शिष्य ने आ ब्रुक्ष नीचे बेसी बोध आपेलो छे स्थानिक लोको ना कहवा प्रमाणे किटलाक साधू ओ आ जाड नीचे बेस्वा आवे छे अने रडे छे आ जाड 400 वर्स पूराणू गणवामा आवे छे अहीं फरीती चर्चा करिये तो आपने यहीं एक रुखडानू गुरुक छे लेके जेनू साइन्टिफिक नेम एडेंस नीया डिजित आटा छे ते विजेनगर तालुकाना साबरकाणा जिल्लाना पाल गाम मा आवे लू छे जेनी उन्चाई यादराग जो 10-20 मिटर एना थड़नो गेराओ 32 फूट अने एना साथे एक अईतियासिक वात जोडाये ली छे जिमा गुरक नाते पोताना शिश्य ने आवर्युक्ष नीचे बैसी बोध करे लो छे ए सिवाए त्याना स्तानिक लोको एवु कहे छे के केटलाक साधू आ जाड नीचे बैसवा आवे छे अने रडे छे आ जाड 400 वर्ष पुराणू होवानू मनाय छे आपने आगण वार्त करे के वन ने ज्योती स सास्तर साथे जोडवामा आवेलू छे जेनी माहिती छे श्री आर्बी पटेल मदद नी वन सरक्षक्त वरापवामा आवेल छे नक्षत्र वन अलग-अलग नक्षत्रो जे खरा तेमने वन साथे जोडवामा आवेलू छे जेम के पिपरी व्रुक्ष चे ते उतरी फालगूनी साथे जोड़ायलू छे काखरा पूर्व फालगूनी साथे वड़लो वहांसे फुनर्वसू साथे आदरा, म्रूग यहां अलग-अलग सत्याविस नक्षत्रो आ नक्षत्रो विशे नू जे प्रक्रण छे आपणा दुरण छे सामजी विग्न्यान ना भुगोल मा आपनु गर प्रुत्वी प्रक् प्रक्रण नक्षत्रो ने वन एलेके व्रुक्षो साथे जोडवामा आवेला छे आगड आपणे चर्चा करिये तो जे आपणे आगड व्रुक्ष जोईयो थू खाक रुखडा नू व्रुक्ष आपणे जे आगड व्रुक्ष जोईयो थू रुखडा नू रुक्ष जे साइन्टिफिक नेम एडेंस नी या डीजी टाटा विजय नगर तालू को साबरकाटा जिल्ला मा जुवाँ मड़ियो तु तेना विशे नी आपड़े अगर चर्चा करिये तो एमा एना अलग-अलग भाग खुब जूपयोगी छे जे मादी पहला चाल मादी आपड़े आपवाती आराम थाये छे एन चालनी जे पोटिस चालनी पोटिस ये घड कुमड़ा पर बाँधवा मा आवे छे चालनी છालनू જે ચૂન છે તાવવાળાને અપાય છે પાકેલા ફળનો જે ગર્બ છે પાકેલા ફળનો જે ગર્બ છે समान वजेद नी जो साकर बेडवामा आवे बेग बेडवी पाणी मा राकी रातरे खुला होकाश मा राकी वैली सवारे आ मिश्रण स्त्रियोंने साथ दिवस सुसुदी पिवडावामा आवे तो तेमने सुवावड के गर्ब पात थतो अटके छे तेमाज गर्बनू रक्षा पन थाई चे अने पाका फड़नू गर्ब मर्डो जारे थयोए तेयारे पिवडावाई चे याद राक जो के पाकेला फड़नू गर्ब चे चे तेना साथ सरका भाग एमा समान वजेद नी साकर पाणी मा मिश्रण अने रातरे खुला होकाश मा राकी ए पाणी नू पन थाई चे आप आका फड़नू गर्ब मर्डो जारे थयोए तेयारे पन फिवडावाँ मा आवे चे आम आज आपड़े वन चेतना प्रकाशन ना द्वितिये चेप्टर वनो नी भूपियेंका आने तेना महत्वविशे चर्चा करी आना पचिना वीडियो आपड़ी यूटूब चैनल ने सब्सक्राइब करशो जेती तमने आवना रा वीडियो नी नॉटिफिकेशन मड़ती रहे आप सबनो आपार